नमस्कार, Bihar mithila news में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोज। फंस गए मुकेश सहनी। देखिए, हर कोई अब कह रहा है कि मुकेश सहनी अपने ही बुने जाल में फंस गए। मुकेश सहनी को जब अपेक्षा थी, भारतीय जनता पार्टी के साथ तालमेल था और उन्हें आज तीन माह से यह विश्वास था कि भारतीय जनता पार्टी उन्हें तीन सीट देगी। देखिए, मुकेश सहनी के ख्वाब कितने बड़े हैं। मुकेश सहनी ने पहले उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार मिला करके उन्होंने तेईस सीटें मांगी थी। इसके बाद बात नहीं बनी, धीरे धीरे सिमट गए बिहार पे। बिहार में बात हुई कि तीन सीटें देंगे, मुकेश सहनी आश्वस्त थे कि तीन सीटें मिलेगी, लेकिन नीतीश कुमार के आ जाने के बाद नीतीश कुमार की अहमियत कम हो गई। ये बात मुकेश सहनी को भी एहसास होने लगा। देखिए, मुकेश सहनी का वोट बैंक जो है वो कहते हैं कि हम पूरी तरह निषादों के आरक्षण को लेकर के मांग है, लेकिन देखिए, जब भी चुनाव हुए हैं मुकेश सहनी की बातें निषाद ने नहीं मानी। ये बात भारतीय जनता पार्टी ही नहीं, महागठबंधन के नेताओं ने भी विश्लेषण कर लिया। इसका नतीजा क्या हुआ कि मुकेश सहनी को एनडीए में एक भी सीट नहीं मिली। एक सीट पर बात चल रही थी, लेकिन मुकेश सहनी नहीं मान रहे थे। अंत में मुकेश सहनी को एक भी सीट एनडीए ने नहीं दी। मुकेश सहनी निराश हो गए। उनके जो फॉलोवर थे, जो बार बार कह रहे थे मुकेश जी आप बीजेपी से ही चुनाव लड़िए, एनडीए के साथ चुनाव लड़िए, क्योंकि एक वोट या एक सीट या दो सीट ही का महत्वपूर्ण है। लेकिन मुकेश सहनी अड़े रहे। मुकेश सहनी को लग रहा था कि नहीं, हमारी इतनी भागीदारी है तो हम सीट लेंगे, लेकिन नहीं मिली। देखिए, मुकेश सहनी जब एनडीए से बात भी चल रही थी तब भी वो एनडीए के खिलाफ आग उगल रहे थे। जरा गौर कीजिए, तो वो क्या बताना चाह रहे थे। ये तमाम एनडीए के नेता इस बात को गंभीरता से देख रहे थे, राष्ट्रीय नेता भी देख रहे थे बीजेपी के कि मुकेश सहनी एक तरफ सीटों के तालमेल की बात बीजेपी से कर रही है और दूसरी तरफ वो बीजेपी को ही उल्टा पुल्टा कर रही है और, और सीधा दूसरी तरफ तेजस्वी यादव लालू यादव की बड़ाई करते हैं। इस परिस्थिति में बीजेपी ने उन्हें दरकिनार कर दिया। मुकेश सहनी सातवें आसमान से जमीन पर धड़ाम से गिर गया। इसके बाद मुकेश सहनी के पास सिर्फ एक विकल्प था, वो था राष्ट्रीय जनता दल से। अब देखिए, यहां से खेल शुरू हो गया। लालू प्रसाद यादव ने देखा कि मुकेश सहनी का अब कोई चारा नहीं है, तो अब वो गिर कर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि एक से दो सीट दीजिए। पहले तीन सीट मांगे, उसके बाद दो सीट। लेकिन लालू यादव ने स्पष्ट कर दिया, जो सूत्र बता रहे हैं कि मुकेश जी वीआईपी पार्टी का राष्ट्रीय जनता दल में विलय कर लीजिए, आपके पास एक यही चारा है। अगर राष्ट्रीय जनता दल।
के साथ विलय करते हैं अपनी पार्टी का तो आपको दो सीट दिया जा सकता है, नहीं तो फिर आप अकेले चुनाव लड़ सकते हैं। देखिए, तीन दिन से इस ये बात चल रही है और मुकेश सहनी जो वीआईपी पार्टी को इतने मजबूत किए, मुकेश सहनी पूरी तरह सदमे में आ गए। मुकेश सहनी के पास अब विकल्प नहीं था, क्योंकि मुकेश सहनी के जो नजदीकी थे, जिन्होंने वीआईपी पार्टी को मजबूत किया, जिन निषादों ने जिन निषादों ने करोड़ों रुपए एडवर्टीजमेंट के लिए दिए, उस प्रमोशन के लिए दिए, आज वो पूरी तरह निराश हो गए हैं मुकेश सहनी के निर्णय से। अब सभी ये कहते हैं, मुकेश सहनी जब कोई बात करते हैं तो वो अपने कोर कमेटी के सदस्यों के साथ भी चर्चा नहीं करते या राय मशवरा नहीं करते, जिस वजह से आज सीधा मुकेश सहनी की हालत ये हो गई है कि अब दो विकल्प हैं, या तो राष्ट्रीय जनता दल के साथ वीआईपी का आप मर्ज कर लीजिए, वीआईपी पार्टी का समाप्त हो जाएगा और राष्ट्रीय जनता दल में आपको पूरी तरह जगह मिलेगी। लेकिन मुकेश सहनी ने करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद काफी मेहनत लगन से वीआईपी पार्टी को स्टैब्लिश किया था। मुकेश सहनी कभी नहीं चाहते कि वीआईपी पार्टी आज समाप्त हो जाए, लेकिन वीआईपी पार्टी के पास अब कोई चारा नहीं है। अब मुकेश सहनी कहेंगे कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे, लेकिन ये सभी जानते हैं कि अगर अकेले चुनाव लड़ेंगे तो उनकी, उनका हाल क्या होगा। मुकेश सहनी को इतना सोचना चाहिए। पप्पू यादव भी बड़े नेता हैं, लेकिन पप्पू यादव ने कांग्रेस के साथ अपना पार्टी का जो पूरी तरह पार्टी सम्मिलित हो गई कांग्रेस में। अब उन्हें टिकट मिले ना मिले ये बात की बात है, लेकिन उन्होंने मौका को देखा, परिस्थिति को देखी, इसके बाद उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर लिया। तो मुकेश सहनी की वीआईपी पार्टी का भी अब अस्तित्व यही हो रहा है, या तो मुकेश सहनी विलय करेंगे या मुकेश सहनी हाशिए पर रहेंगे। एनडीए ने पहले ही उन्हें नकार दिया है, अब राष्ट्रीय जनता दल भी उन्हें नकार रही है। अब स्थिति यह है कि मुकेश सहनी न घर के हैं न घाट के, उनके नेता धीरे धीरे भागने लगे हैं। मुकेश सहनी कह रहे हैं कि दो सीट मिले, एक मुजफ्फरपुर और एक darbhanga, लेकिन दोनों सीटों पर पूरी तरह राष्ट्रीय जनता दल अब कब्जा कर रही है। राष्ट्रीय जनता दल कह रही है मुकेश जी पहले अपनी पार्टी का विलय कीजिए, उसके बाद हम आपकी बात सुनेंगे। ये सूत्र बता रहे हैं कि अब मुकेश सहनी पूरी तरह फंस गए हैं। कल तक मुकेश सहनी जो बड़े-बड़े वादे करते थे, बड़े-बड़े बात करते थे, बड़े-बड़े ख्वाब देखा करते थे, गंगा जल लेकर के घुमा करते थे, हेलीकॉप्टर यात्रा करते थे, आज मुकेश सहनी को सीधा आसमान से लाकर जमीन पर पटक दिया महागठबंधन और एनडीए ने। अब मुकेश सहनी के पास क्या विकल्प है वो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन देखिए मुकेश सहनी ने 24 घंटे, आज मुकेश सहनी लालू प्रसाद यादव से मिलेंगे। 24 घंटे का समय उन्हें दिया गया था कि आप निर्णय करके बताइए क्या राष्ट्रीय जनता दल में वीआईपी पार्टी का विलय करते हैं या नहीं, नहीं तो फिर एक सीट आपको दिया जा सकता है। देखिए इस पर चर्चा चल रही है। अब कल हम आपको अपडेट बताएंगे आखिर मुकेश सहनी का इरादा क्या है, लेकिन मुकेश सहनी के नजदीकी रहने वाले नेता आजकल नाराज दिख रहे हैं मुकेश सहनी के इस निर्णय से। देखते रहिए bihar_mithila_news, YouTube में भी सब्सक्राइब कीजिए, सर्च कीजिए और bihar_mithila_news के पेज को फॉलो कीजिए। धन्यवाद।